तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है कि ये कहता है यहाँ पे एक अपने पास न्यूक्लियस है uranium D के एट रेस्ट, मतलब ये मान लो uranium है और ये एट रेस्ट में यहाँ पे पड़ा हुआ है uranium, ठीक है, वैसे तो बहुत ही कॉस्टली होता है रेस्ट uranium, और वो दो अगर रेस्ट में है तो अगर दो पार्ट में ब्रेक हुआ है, किसमें किसमें, thorium and helium, uranium decay into two part, मतलब इधर मान लो इस साइड जो है वो thorium जा रहा है टी एच, ठीक है, और इस साइड अपोजिट जो है मोमेंटम कंजर्वेशन होने के लिए helium जा रहा है अल्फा पार्टिकल, ठीक है ना, क्योंकि दोनों अपोजिट में मूव करेंगे, क्योंकि मास यहाँ से मास ऑफ helium और this is the mass of thorium, ठीक है, और ये momentum since initial momentum zero था तो फाइनल मोमेंटम भी जीरो होगा, इसलिए momentum vector of alpha particle helium nuclei must be momentum of thorium, equal and opposite होंगे। वैसे भी याद रख लो यार, कभी भी अगर कोई पार्टिकल रेस्ट में है और दो पार्ट में ब्रेक होगा तो हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में ही मूव करेंगे प्यारे बच्चों। तो ये जो है मोमेंटम कंजर्वेशन से लिए, अब मोमेंटम इसको जो है मोमेंटम इन दोनों का मैग्नीट्यूड में जो है मोमेंटम का मॉड इन दोनों का क्या है बोलो, कांस्टेंट है मैग्नीट्यूड में, तो kinetic एनर्जी के बीच का रिलेशन मास बता देगा ना, तो kinetic एनर्जी और मोमेंटम में रिलेशन पड़े हो गया P square upon two M. तो kinetic एनर्जी जो है is inversely proportional to mass, मतलब जिसका मास ज़्यादा होगा उसका kinetic एनर्जी, जिसका मास ज़्यादा होगा उसका kinetic एनर्जी यहाँ पे कम होगा, ठीक है। तो जो thorium है उसका मास ज़्यादा होगा तो उसकी kinetic एनर्जी कम होगी, तो thorium की kinetic एनर्जी कम होगी, और जो helium है या अल्फा पार्टिकल है उसकी kinetic एनर्जी ज़्यादा होगी। तो nuclei of helium has more kinetic energy than thorium, ठीक है ना। तो ये सी ऑप्शन है वो सही हो जाता, बाकी तुम चेक कर लेना, ठीक है ना, ये गलत ही होंगे।